हम लोगों ने लास्ट टाइम देख लिया था कि हमने प्रोडक्ट हंटिंग कैसे करनी है, प्रोडक्ट एवेल्युएशन कैसे करनी है, कौन सी प्रोडक्ट हमारे लिए अच्छी होगी, अपना सेलर सेंट्रल कौन सा खोलना है, किस तरह का हमारा सेलर सेंट्रल होगा, प्रोफेशनल सेलर सेंट्रल में जाना है या इंडिविजुअल सेलर सेंट्रल में, फ़ायदे और नुकसानात क्या हैं दोनों में जाने के, ठीक है। ये चीज़ें हम लोगों ने देखी थी। तो उससे रिलेटेड ही आज का हमारा लेक्चर होगा daraz से रिलेटेड ही। और आज का जो हमारा लेक्चर होगा वो बहुत इंपॉर्टेंट है related to our product hunting. आज हम लोग देखेंगे कि daraz के सॉरी product ranking, आज हम लोग देखेंगे कि daraz के ऊपर अगर हमने एक प्रोडक्ट लॉन्च की है तो ऐसी कौन सी टेक्निक्स हैं, ऐसे कौन से वेज हैं, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि आ, हम लोग एक रवायती चीज़ें तो देखते हुए जाएंगे, लेकिन असल में जो चीज़ें पॉजिटिव हमारे लिए साबित होती हैं, जो असल में हमें फ़ायदा पहुंचाती हैं, वो होती हैं हमारी टेक्निक्स, ठीक है जी। हम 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 सबको ये चीज़ें नज़र आएंगी या ये चीज़ें सुनने में मिलेंगी कि daraz के ऊपर कंपेन्स रन कर दो, ये कर दो, वो कर दो, आपकी प्रोडक्ट रैंक हो जाएगी। लेकिन असल में बैक एंड पे कुछ ऐसी टेक्निक्स होती हैं जिनकी वजह से आ, हमें रियल में फ़ायदा मिलता है, ठीक है जी। तो आज हम देखेंगे कि वो टेक्निक्स क्या हैं और उनसे हम फ़ायदा किस तरह उठा सकते हैं, ठीक है जी, और कैसे अपनी प्रोडक्ट को एक इफेक्टिव वे में daraz के ऊपर हम लोग रैंक कर सकते हैं, ठीक है जी। तो ये चीज़ आज हमने देखनी है। स्टूडेंट्स आ जाएं एक दफ़ा सारे, मैं एडमिट कर लूँ इनको। अच्छा जी, रिकॉर्डिंग ऑन हो गई है, स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले तो मैंने आपको जो चीज़ बताई थी वो बताई थी फ्लैश सेल। हम लोगों ने जो प्रोडक्ट हंटिंग हमारी होनी है वो फ्लैश सेल्स के ज़रिए होनी है। फ्लैश सेल्स में हमारे पास बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, उनको हमने हमेशा निगलेक्ट करना है, क्योंकि अगर हम लोग बड़े ब्रांड्स को कम्पीट करने निकल गए तो हमारी प्रोडक्ट कभी भी रैंक नहीं होगी। हम लोग कभी भी अपनी प्रोडक्ट को रैंक नहीं कर सकेंगे। कि इसकी रीज़न क्या थी? इसकी रीज़न ये थी क्योंकि आप सबको पता है कि daraz अभी बहुत ज़्यादा नो how नहीं है मार्केट में, काफ़ी हद तक एक न्यू मार्केट प्लेस है, एक अभी लोग इसके बारे में जान रहे हैं, इसको समझ रहे हैं, इसको जानने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है जी। तो daraz की अभी उस कदर नो how नहीं हुई है, ठीक है जी। तो अगर एक ऐसी मार्केट जो कि अंडर डेवलपमेंट होती है, उस मार्केट के जो आ, क्या नाम है आ, होते हैं सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं, या जो बैक एंड पे उसको हैंडल कर रहे होते हैं, या उस पूरी नीश को हैंडल कर रहे होते हैं, उस मार्केट को हैंडल कर रहे होते हैं, उनके उनके पास कुछ इंस्ट्रक्शंस होती हैं, उनके पास कुछ रूल्स होते हैं, ठीक है जी। और उन रूल्स में एक मार्केट को स्टैब्लिश करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप उस मार्केट में बड़े बड़े ब्रांड्स का एक एक झलक दिखा दें आप कि इस मार्केट में बड़े बड़े ब्रांड्स अवेलेबल हैं। तो जब लोग देखते हैं ना कि अगर ये न्यू मार्केट प्लेस या नया प्लेटफॉर्म लॉन्च हुआ है और इस प्लेटफॉर्म में आते ही बड़े बड़े ब्रांड्स ने अपनी एडवर्टाइजमेंट करना स्टार्ट कर दी है, अपनी अपनी प्रोडक्ट्स को यहाँ पे शो कराना स्टार्ट करा दिया, तो इसका मतलब है ये कोई बहुत ही ऑथेंटिक चीज़ है, ये कोई बहुत ही ऑथेंटिक प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर इतने बड़े बड़े ब्रांड बैठे हुए हैं और सेलिंग कर रहे हैं। तो वो ब्रांड वाले क्या करते हैं, वो उन ब्रांड्स को जिनकी वजह से उनको ट्रैफिक मिलती है। अब ये जो ब्रांड्स हैं इनकी वजह से daraz को ट्रैफिक मिलती है, इन ब्रांड्स के जो यूजर्स होते हैं वो भी फिर daraz के ऊपर कन्वर्ट होते हैं, ठीक है, इनके बायर्स भी daraz के ऊपर कन्वर्ट होते हैं जो कि फायदा पहुंचाते हैं daraz वालों को, ठीक है। तो ये जो ये मार, जो मार्केट प्लेस है, जो प्लेटफॉर्म है, फिर उसके वर्कर्स क्या करते हैं, उसके हैंडलर्स क्या करते हैं, वो उन ब्रांड्स को जिनकी वजह से उनकी सेल में, उनकी बायर्स में इजाफा हो रहा होता है, उन ब्रांड्स को परमानेंट तौर पर परमानेंट तौर पर अनलेस के वो बहुत बड़े ब्रांड, बहुत बड़े प्लेटफॉर्म ना बन जाए, वो बहुत बड़ा मार्केट प्लेस ना बन जाए, वो उस टाइम तक उन ब्रांड्स को टॉप में रैंक करके रखता है। और इसका असर क्या होता है, इसका असर ये होता है कि उन उन ब्रांड्स का, उन वेल नोन ब्रांड्स का जो रैंक होता है वो टॉप पोजीशन में फ्रीज हो जाता है, ठीक है। तो जब टॉप पोजीशन में उनका रैंक फ्रीज हो जाता है तो हमें फिर बहुत कम स्पेस मिलती है, हमारी ranking की जो परसेंटेज है, जो चांसेस हैं, जो प्रोबेबिलिटी है वो कम हो जाती है, ठीक है जी। और जितने कम चांसेस होंगे उतनी ही कम हमारी लॉन्च सक्सेसफुल जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा एक क्वेश्चन ये होना चाहिए कि सर ब्रांड कितने होंगे, एक नीश है, लेट्स सपोज ये आ, ये क्या नाम है, पत्ती है, ये टी की जो भी है, ये इसकी एक ही नीश है। अब एक नीश में एक ब्रांड कितनी लॉन्चेस कर सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा दस प्रोडक्ट लॉन्च कर सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा दस प्लेसेस एक्वायर कर सकता है। तो उस पूरी नीश में जो बाकी की जो पोजीशंस हैं, बाकी के जो रैंक्स हैं, उनका क्या, वो फिर वो भी नहीं हम हासिल कर सकते। अब होता ये है क्योंकि हम लोगों ने on the spot on the spot जब ये मार्केट प्लेस लॉन्च हुई थी तब हम इसके साथ अटैच नहीं हुए थे। जब एक एक नीश, एक ऐसी नीश जिसमें कोई स्पेसिफिक ब्रांड होता है जिसने अपनी प्लेस एक्वायर कर ली होती है, तो फिर वो बड़ा क्या चीज चल रही होती है। फिर होता ये कि एल्गोरिथम देखता है कि कौन से ऐसे सेकेंडरी ब्रांड्स हैं जो पहले लॉन्च करके अपने आप को टॉप पोजीशन पर ले आते हैं।
तो उन ब्रांड्स को भी अमेज़न वहाँ पे फिक्स कर देता है। बेसिकली वो पूरी नीश ही अगर अमेज़न सॉरी daraz वाले या अमेज़न वाले किसी नीश में किसी स्पेसिफिक ब्रांड को वेटेज देते हैं ना, तो उस स्पेसिफिक ब्रांड की वजह से वो उन लोगों को भी वेटेज देते हैं जिन्होंने उसके साथ ही लॉन्च की होती है, जिन्होंने उसके थोड़ा सा आगे पीछे या उससे ज़्यादा पहले या उससे थोड़ा बाद में लॉन्च की होती है, और वो भी पोजीशन अपनी एक्वायर कर लेते हैं, चाहे उस ब्रांड के नीचे वाली पोजीशन ही एक्वायर कर लेते हैं, लेकिन कर लेते हैं। तो फिर अमेज़न हो, daraz हो, उसको पूरी नीश को फ्रीजिंग करना पड़ता है, उस पूरी नीश का, उस पूरी नीश को उसको फ्रीज करना पड़ता है, उसके ऊपर जितने भी कॉम्पिटिटर्स होते हैं उनके रैंक को फ्रीज करना पड़ता है। अब इसकी एक सबसे बड़ी एग्जांपल हमारे पास क्या है, अमेज़न की। अमेज़न में आप किसी भी नीश में जाएं, आप क्लॉथिंग की नीश में चले जाएं, क्लॉथिंग की नीश में आपको एडिडास वाले मिलेंगे, नाइकी वाले मिलेंगे, अमेज़न खुद मिलेगा, अमेज़न वेयर हाउस ब्रांड्स वाले आपको मिलेंगे, ठीक है। तो उन्होंने तो गिन के कोई दस पंद्रह पोजीशन एक्वायर की हुई है, तो बाकी की एक पेज में सिक्सटी सेलर्स होते हैं, तो बाकी की पोजीशंस का क्या बनेगा? वो बेसिकली होता ये है कि ऑन the spot उनके साथ ही या उनके आगे पीछे जो सेलर्स पहले आके रैंक हो जाते हैं उनकी पोजीशन को वो फिक्स कर देते हैं। और अगर आज आप जाके चेक करें उस नीश के अंदर, आपको जो सेलर्स आज नजर आएंगे ना, मोस्ट प्रोबेबली आपको दो तीन महीने बाद भी वही नजर आ रहे होंगे, ठीक है, क्योंकि उन्होंने इस पूरी नीश को अक्वायर कर लिया हुआ है, उन्होंने इस पूरी नीश को फिक्स कर दिया हुआ है, फ्रीज कर दिया हुआ है। वही चीज हमारे पास daraz में भी होती है। अब यहाँ पे अब अगर आप प्रोफेशनल अकाउंट भी परचेज करें तब भी आपके पास इतने ज़्यादा चांसेस नहीं है कि आप किसी फ्रीजिंग नीश के ऊपर जाके अपने आप को रैंक करवा सकें। बहुत कम चांसेस होते हैं, होते हैं प्रोफेशनल अकाउंट के थ्रू होते हैं, लेकिन बहुत थोड़े होते हैं। मतलब रिस्क फैक्टर होता है उसके अंदर भी, ये नहीं कहूँगा कि रिस्क फैक्टर बिल्कुल भी नहीं होता, रिस्क फैक्टर ऑब्वियसली होता है। तो इस वजह से हम लोग प्रोडक्ट हंटिंग में हमेशा जो हमारे हाईली रेटेड ब्रांड्स को हम लोग हमेशा निगलेक्ट करते हैं और उनकी पूरी नीश को ही निगलेक्ट करते हैं, चाहे वो नीश गेटेड हो, नॉन गेटेड हो, सीजनल हो, नॉन सीजनल हो, अच्छी नीश हो, बुरी नीश हो, हम उसको हमेशा निगलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। अच्छा जी, तो प्रोडक्ट हंटिंग में हमने यहाँ से अपनी समझ के मुताबिक और थोड़ा सा एफर्ट पुट करके, थोड़ा टाइम पुट करके हमने एक नीश चूज करनी थी जिस नीश में हमने सेलिंग करनी थी। वो कोई भी नीश अब हमें पता है कि हमने किस तरह करनी है, तो वो आप लोग खुद कर लेंगे, ठीक है। तो let's suppose ये प्रोडक्ट आपने चूज की है जिसके ऊपर आप सेलिंग करना चाहते हैं, ठीक है जी। अच्छा जी, अब आपने क्या किया, आपने सदर से, अनारकली से, कहीं किसी भी होलसेल मार्केट से आपने इसकी इन्वेंट्री उठा ली भी है। आपने स्टार्ट किससे किया है, आपने स्टार्ट किया है एफ बी डी से, फुलफिलमेंट बाय daraz से।
इन्वेंट्री ज़्यादा होगी, आप कम से कम पचास साठ सौ यूनिट तो मंगवाएंगे, तो थर्टी यूनिट से ज़्यादा है आपके तो ऑब्वियसली आप एफ बी डी करेंगे, ठीक है। तो आपने एफ बी डी करना है, ठीक है। आपने इन्वेंट्री भिजवा दी daraz के वेयर हाउस में, रिकमेंडेड यही है। आप अपने आप खुद भी ये काम कर सकते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ रिकमेंडेड यही है क्योंकि कभी भी नहीं पता है कि daraz का लॉगरिथम अब कब चेंज हो जाए। अब हमें नहीं पता कि daraz का लॉगरिथम कब चेंज हो जाए और वो भी उसी वे में आ जाए कि एफ बी डी वालों को वेटेज दे दी जाए और एफ बी एस वालों को कम वेटेज दी जाए, तो हम रिस्क नहीं ले सकते। ऐसे ऐसा है तो नहीं, लेकिन हम लोग फिर भी एफ बी डी ही करेंगे, ठीक है जी, क्योंकि उसमें इन्वेंट्री ज़्यादा अच्छी तरह हैंडल हो जाती है। और एफ बी डी में ये होता है कि आपको ये जो मार्केट प्लेसेस हैं, ये जो आपको आ, क्या नाम है पोस्टल कोड्स हैं या जो कंपनी ये जो डिफरेंट सिटीज़ हैं, आप उनको इजीली टारगेट कर सकते हैं एफ बी डी के अंदर। एफ बी एस के अंदर तो आपको ये जो प्लेसेस हैं, कराची है, सिंध है, इस तरह की प्लेसेस को खुलवाना पड़ता है ना, लेकिन एफ बी डी में ऑटोमेटिकली आपकी वो सिलेक्ट हुई होती हैं, ठीक है, तो आपको ज़्यादा एफर्ट नहीं पुट करनी पड़ती। तो रिकमेंडेड एफ बी डी है। आप एफ बी डी कर रहे हैं, आपने फर्स्ट इन्वेंट्री पाकिस्तान से ऑर्डर की है, रीज़न बताता हूँ इसकी मैं, और आज इसका ranking में क्या असर पड़ेगा तो वो भी बताता हूँ मैं आपको, ठीक है। अच्छा जी, आपने क्या किया है, आपने इसकी फर्स्ट इन्वेंट्री पाकिस्तान की किसी भी होलसेल मार्केट से उठा ली है, ठीक है जी। अब आपने उसके यूनिट भिजवा दिए हैं daraz के वेयर हाउस में और आपकी लिस्ट हो गई है लाइव, और आपने मैनुअली चेक किया है आपके मेन कीवर्ड के ऊपर, कोई भी कीवर्ड हो सकता है आपका, जो भी आपका मेन कीवर्ड है उसके ऊपर आपने चेक किया है कि आपकी जो लिस्टिंग है ना वो लास्ट पेज पे मौजूद है, ठीक है जी, लास्ट पेज पे वो मौजूद है। ये चाइल्ड सेफ्टी लॉक मेरे ख्याल से इसका कीवर्ड है, इसको उठा लेते हैं हम। अच्छा जी, नीश में आ जाते हैं अभी, क्योंकि आपको नजर आया कि आपकी product आपकी नीश के ऊपर जो भी मेन कीवर्ड होगा आपका उसमें लास्ट पेज पे मौजूद है, ठीक है। अच्छा जी, सबसे पहले बात करते हैं कीवर्ड्स की। सबसे पहले बात करते हैं कीवर्ड्स की कि हमारा कीवर्ड कौन सा होगा जिसको हम चूज करेंगे, कौन से कीवर्ड के ऊपर हमने जाना है, क्योंकि यहाँ पे वो चीज़ नहीं है कि हमें पता लगे कि यूनिक कीवर्ड है, ये हमारा स्पॉन्सर्ड कीवर्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे होता ये है कि टूल के मैं अभी सजेस्ट नहीं करूंगा, लेकिन होता यह है कि हम लोग जितने भी अपनी product से रिलेटेड कीवर्ड होते हैं वो अपने कॉम्पिटिटर्स की लिस्टिंग में से निकालते हैं और सब कीवर्ड की एक एक्सेल की फाइल बना लें। और इसका मतलब ये नहीं होगा कि अगर हमारे कॉम्पिटिटर ने वो कीवर्ड यूज़ किए हुए हैं तो उन कीवर्ड की कोई वैल्यू है या नहीं है। ये चीज़ बिल्कुल भी daraz के ऊपर डिपेंड नहीं करती है, ठीक है। Daraz ने अपने क्या करना है, अगर आपको सौ कीवर्ड मिले हैं आपके कॉम्पिटिटर्स की लिस्टिंग से, ठीक है, आपने क्या करना है, आपने हंड्रेड के हंड्रेड कीवर्ड्स को daraz के ऊपर रन करना है उसके सर्च सर्च बार में, और जिस कीवर्ड के अक्रॉस आपको ज़्यादा नंबर ऑफ आइटम्स नजर आएंगी, ठीक है, और उस कीवर्ड के अक्रॉस जो आपको कॉम्पिटिटर्स नजर आएंगे उनकी सेल अच्छी होगी, इसका मतलब है कि वो कीवर्ड आपका टॉप मोस्ट रिक्वायर्ड कीवर्ड है। इस तरह आप चेक करते हैं कीवर्ड की वेटेज आप किस तरह चेक करते हैं daraz के ऊपर, कि सबसे पहले तो आपको नंबर ऑफ आइटम्स सबसे ज्यादा किस पे नजर आ रही है, ये चीज। सेकेंडली आप क्या आपने क्या देखना होता है कि उस कीवर्ड के अक्रॉस जो टॉप के रैंक के कॉम्पिटिटर्स आपके, उनको सेल कितनी कितनी आ रही है। अब यहाँ पे हम लोग धोखा खा जाते हैं, यहाँ पे हम लोग जल्दी कर जाते हैं। हम लोग कहते हैं कि ठीक है जी रिव्यूज हैं इसके ऊपर, इसके ऊपर रिव्यूज हैं, इसका मतलब है इनकी सेल भी होगी। अब ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं डिपेंड करती। मैंने लास्ट टाइम भी आप लोगों को बताया था कि सिर्फ रिव्यूज होना इस चीज़ की निशानी नहीं है कि उसके ऊपर सेल भी होगी, ये बिल्कुल भी ये चीज़ ठीक नहीं है। हमें सेल बैकएंड की मदद से हमें कंट्रोल एफ वाले मेथड का यूज़ करते हुए, स्टॉक लिस्ट मेथड का यूज़ करते हुए सेल्स को वेरीफाई करना पड़ता है। मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था, एक कॉम्पिटिटर है उसके ऊपर हजार रिव्यूज हैं, सेल कोई भी नहीं है। दूसरा कॉम्पिटिटर है, रिव्यू कोई भी नहीं है, लेकिन उसकी दस बारह सेल भी है। तो ये चीज़ डिपेंड नहीं करती कि आपके ऊपर रिव्यूज कितने हैं, आपने सेल चेक करनी होती है और वो बैक एंड वाले मेथड से आप चेक करते हो, ठीक है। तो ये जरूर आपने चेक करनी होती है, ठीक है जी। तो हम लोग उसके क्रॉस सेल चेक करते हैं। टाइम टेकिंग है ये, मैं ये नहीं कह रहा ये टाइम टेकिंग नहीं है, ये टाइम टेकिंग है। इसी वजह से लोग हमें सजेस्ट करते हैं कि daraz के ऊपर अगर आपने जाना है तो कम से कम दो लोगों की टीम होनी चाहिए, कम से कम दो लोगों की टीम होनी चाहिए। एक बंदा क्या करे, एक बंदा पूरी नीश के ऊपर सारे कीवर्ड्स रन करके उसके क्रॉस सेल्स वगैरह चेक करे, वेरीफाई करे, और दूसरा बंदा क्या करे, दूसरा बंदा अकाउंट हैंडल करे, अकाउंट की सेलिंग वगैरह देखे। तो दो बंदे, मैं भी यही सजेस्ट करता हूँ कि टीम वर्क daraz के ऊपर ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर लेते हैं, ठीक है। तो आप भी इस बारे में सोचें, ठीक है जी। तो बैक एंड पे सेल चेक करेंगे और उन कीवर्ड्स को कैटेगरी वाइज हम लोग रखते जाएंगे, जिसकी सबसे ज़्यादा सेल वो सबसे ऊपर, जिसकी थोड़ी उससे कम फिर वो उस तरह, इस तरह हमारे पास डिसेंडिंग ऑर्डर में सारे कीवर्ड्स आ जाएंगे और उन सारे कीवर्ड्स को हमने अपनी लिस्टिंग में यूज करना है। तो इस तरह हम लोग चेक करते हैं अपनी daraz के ऊपर कीवर्ड्स को, ठीक है। मैनुअल मेथड है लेकिन रिलायबल है, मैनुअल है लेकिन रिलायबल है। अच्छा जी, तो आपने क्या किया जी, आपने, अब मैंने आपको दो बातें बताई थी जो आपने जहन में रखनी थी थोड़ी देर पहले। एक कि आपने पाकिस्तान से इन्वेंट्री पकड़ी है, ठीक है जी। दूसरा आपने एफबीडी किया हुआ है। इन दो बातों को आपने थोड़ा जहन में रखना है, क्योंकि आगे चल के मैं थोड़ा सा ये बात ना रिपीट करनी है और जिस चीज़ के साथ मैं रिपीट करूंगा वो होपफुली आपको अंडरस्टैंड हो जाएगी अगर आप ये दो बातें जहन में रखेंगे। अच्छा जी, तो मैंने क्या किया है जी, मैंने एफबीडी करके अपनी लिस्टिंग लाइव कर दी है। तो अब मैं क्या करूंगा, मैंने अपनी प्रोडक्ट को राइट मैंने रैंक करना है। अब दो तरीके हैं, दो तरीके हैं अपनी प्रोडक्ट को रैंक करने के लिए, ठीक है जी। एक है रवायती तरीका, एक है मेरे पास रवायती तरीका, और एक है मेरे पास स्ट्रेटजी, स्ट्रेटेजिकल वे है मेरे पास, ठीक है। हम दोनों को देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं रवायती तरीका क्या है, सजेस्टेड तरीका क्या है, रवायती और सजेस्टेड तरीका क्या है हमारे पास। अच्छा जी, रवायती तरीके की बात करें तो उसमें ये होता है कि हमने हमारी लिस्टिंग लाइव होगी, हमने क्या किया हुआ है, हमने इन्वेंट्री ली हुई है पाकिस्तान से। पाकिस्तान की क्यों इन्वेंट्री हमें थोड़ी महंगी मिली है, तो क्योंकि हमने पाकिस्तान से इन्वेंट्री ली है और हमें थोड़ी महंगी मिली है, और हमें कितने प्रॉफिट में सेल करना है, हमें जीरो प्रॉफिट पे पहली इन्वेंट्री सेल करनी है। याद आ रहा होगा आपको जो पिछले लेक्चर में आपको दिए थे, तो हमें जीरो प्रॉफिट पे वो सेल करनी है। अब हम क्या करेंगे, हम अपने नीश में जो टॉप के ऊपर कॉम्पिटिटर होगा, हमारी नीश में जो टॉप के ऊपर कॉम्पिटिटर है पहला या दूसरा, टॉप के ऊपर जो पहले दो कॉम्पिटिटर हैं इनका एनालाइज करना पड़ेगा हमें कि हमने प्राइस क्या रखनी है अपनी, ठीक है जी। अब दो कॉम्पिटिटर हैं टॉप के ऊपर, एक बेच रहा है पैक ऑफ टू और एक सिंपल एक वन वाला बेच रहा है। तो जो वन वाला बेच रहा है वो फोर्टी नाइन में सेल कर रहा है और पैक ऑफ टू वाला सेवेंटी में सेल कर रहा है, ठीक है जी। अब लेकिन मटेरियल का भी थोड़ा बहुत डिफरेंट होता है, तो मैं क्या करूंगा, मैंने अगर अपनी प्रोडक्ट को रैंक करना है, मैं इसकी और इसकी प्राइस के बीच की कोई प्राइस लूंगा। मैंने अगर अपनी प्रोडक्ट को रैंक करना है ना, मैं इसकी प्राइस की और इसकी प्राइस की बीच की कोई प्राइस लूंगा। या आप इस तरह भी कर सकते हैं कि let's suppose आपने अपनी नीश को देखा है और दो कॉम्पिटिटर मिले हैं जिनकी सबसे ज्यादा सेल है, एक ये let's suppose ये वाला है और एक ये वाला है, तो तब आपने क्या करना है, तब आपने इसकी प्राइस की और इसकी प्राइस की बीच की कोई प्राइस लेनी है, ठीक है जी। और किस तरह लेनी है, आपने सबसे पहले तो daraz के चार्जेस देखने हैं कितने पड़ेंगे इस नीश में जाने के लिए, आपको कितने परसेंट चार्जेस पड़ेंगे आपको वो देखना है आपने, ठीक है। Let's suppose आप प्राइस रखते हैं फिफ्टी, आप फिफ्टी रुपीज प्राइस रखते हैं अपनी इस लिस्टिंग की, तो आपने देखना है कि daraz के चार्जेस, वैट चार्जेस और प्रोडक्ट फीस वगैरह, लैंडिंग कॉस्ट वगैरह निकाल के क्या मुझे जीरो प्रॉफिट जीरो लॉस वाली कंडीशन पे स्टैंड होता हूँ। अगर तो होता हूँ बेस्ट है, अगर नहीं होता नेगेटिव में हूँ तो मैं थोड़ी बहुत प्राइस इंक्रीज भी कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास अभी ट्वेंटी रुपीज का मार्जिन है। मैंने मैक्सिमम सेवेंटी तक जाना है और मैंने फिफ्टी रखी हुई है प्राइस, तो मेरे पास अभी ट्वेंटी रुपीज तक का मार्जिन है, मैं थोड़ी बहुत प्राइस को इंक्रीज भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं इससे ऊपर नहीं जाऊंगा और मैं इससे नीचे भी नहीं जाऊंगा क्योंकि उसमें मुझे नुकसान है, क्योंकि उसमें मुझे नुकसान है, इसलिए मैं इसकी प्राइस से नीचे भी नहीं जाऊंगा। तो अब let's suppose fifty five rupees पे मैं जीरो प्रॉफिट जीरो लॉस वाली कंडीशन पे स्टैंड करता हूँ, तो मेरी प्राइस वाला फैक्टर मेरा कंप्लीट हो गया। प्राइस क्या रखनी है, ये चीज मेरी डन होगी। Let's suppose मैंने प्राइस रखनी है फिफ्टी। अब मैंने अपने कॉम्पिटिटर्स को टारगेट कर लिया है प्राइस के लिहाज से, fifty rupees price reasonable price है, कम प्राइस है और बिल्कुल ऐसे ही प्रोडक्ट मैं सेल कर रहा हूँ। Let's suppose मैं भी पैक ऑफ टू सेल कर रहा हूँ फिफ्टी रुपीज के अंदर, ठीक है जी। अच्छा जी, तो प्राइस वाली चीज मेरी होगी डन। सेकंड चीज क्या है रिकमेंडेशन के अंदर और रवायती तरीके के अंदर? सेकंड चीज है कि वंस आपने अपनी प्राइस को मिनिमम या मीडियम प्राइस के लिहाज से सिलेक्ट कर लिया, टॉप के दो कॉम्पिटिटर जिनकी सबसे ज्यादा सेल आ रही हो उन दोनों के मिड की प्राइस आपने रख ली है, ठीक है, आपका एक स्टेप हो गया कंप्लीट। सेकेंडली अब आपने क्या करना है, सेकेंडली आपने क्या करना है कि आपने उस मिनिमम प्राइस के ऊपर जिसके ऊपर आपको जीरो प्रॉफिट जीरो लॉस मिल रहा है, आपने अपनी कंपेन चला देनी है, आपने अपनी कंपेन चला देनी है। एक है हमारे पास daraz ग्यारह ग्यारह वाली कंपेन, एक है हमारे पास क्या नाम है, आ, क्या नाम ये फ्लैश सेल वाली कंपेन, और एक और कंपेन है। तीन कंपेन है हमारे पास। हमने ना daraz ग्यारह ग्यारह वाली चलानी है और ना ही इनिशियली हमने फ्लैश सेल वाली चलानी है, हमने उस थर्ड कंपेन का सहारा लेना है। तीसरी कंपेन हमारे पास सिंपल कंपेन है, ठीक है, जिस तरह हम अमेज़न पे देखा कि सिंपल ऑटो कंपेन हम क्रिएट कर लेते हैं या सिंपल मैनुअल कंपेन हम क्रिएट कर लेते हैं, इसी तरह daraz के ऊपर भी एक सिंपल कंपेन है। हम लोग सिंपल अपनी उस थर्ड कंपेन का यूज करते हुए हम लोग एक कंपेन चला देंगे, ठीक है जी। और वो कंपेन हम किस तरह चलाएंगे, बहुत ईजी है, आप लोग सिर्फ प्रोडक्ट को सिलेक्ट करते हो और कंपेन रन करते हो। Daraz स्टार्टिंग में अपनी मर्जी के लिहाज से आपकी कंपेन रन करता है डिफरेंट निशीज के अंदर, ठीक है जी, डिफरेंट निशीज के अंदर रन करता है। और बाद में वही एल्गोरिथम जो आपने अमेज़न के ऊपर देखा था, daraz बाद में आपकी कंपेन को कैटेगराइज कर देता है, ठीक है जी। वही चीज़ इधर भी आपकी उसी तरह परफॉर्म होती है। तो स्टार्ट में आप लोगों ने अपनी कंपेन रन कर देनी है। ये दो चीज़ें हैं जो रवायती तरीके के साथ हम लोग यूज़ करते हैं प्रोडक्ट को रैंक करने के लिए। ये है रवायती तरीका, जिससे आ, कोई भी आपको ये नहीं कहेगा कि हंड्रेड परसेंट product rank होगी, कोई भी ये चीज़ नहीं कहेगा, ठीक है। अब हम आते हैं अपने नॉन फॉर्मल वेज के ऊपर, ठीक है जी, अपने टेक्निक्स के ऊपर कि टेक्निक्स क्या है प्रोडक्ट्स को रैंक रैंक करने की, किस तरह इन लोगों ने अपनी प्रोडक्ट को रैंक किया हुआ है, ठीक है। अब उस चीज़ में आते हैं हम लोग। तो उस चीज़ का कॉन्सेप्ट क्या है? उस चीज़ का कॉन्सेप्ट ये है कि let's suppose, अब वो चीज़ रवायती तरीका और रवायती तरीका बेसिकली मिक्स है seventy percent of extra techniques plus thirty percent of your traditional technique. मतलब जो आपने अभी पहली टेक्निक यूज की है, क्या नाम है, मीडियम प्राइस लिया आपने और कंपेन रन कर दी, ये आपकी पहली टेक्निक थी, ये थर्टी परसेंट यूज होगी आपकी, और बाकी की सेवेंटी परसेंट आपकी क्या यूज होगी, बाकी की सेवेंटी परसेंट आपकी वो स्टेप्स यूज होंगे। उनको डिस्कस कर लेते हैं कि वो हमारे स्टेप्स क्या होंगे। अब मैं क्या करूंगा, मुझे पता है कि मैंने कंपेन रन कर दी है, अब मैं एक पोजीशन पे खड़ा हूँ जिस पोजीशन पे मैंने कंपेन रन कर दिया और मुझे थोड़े बहुत एक एक दो दो ऑर्डर आना स्टार्ट हो गया, लेकिन वो एक दो ऑर्डर काफ़ी नहीं है मेरे लिए, वो एक दो ऑर्डर काफ़ी नहीं है मेरे लिए। तो अब मैंने अपनी प्रोडक्ट को कैसे रैंक करवाना है, क्योंकि मैंने मीडियम प्राइस रख के कंपेन चला दी हुई है, तो अब daraz वालों को यही लगेगा कि इस बंदे के ऊपर जितनी भी सेल आ रही है वो उसकी सारी कंपेन के थ्रू आ रही है, ठीक है। तो इस साइड से मैं सेफ हो गया हूँ। अब मैंने क्या करना है, अब मैंने ये करना है कि मेरी जो भी प्रोडक्ट होगी, let's suppose ये मेरी प्रोडक्ट है, ये मेरी प्रोडक्ट है। अब यहाँ पे हमारे पास जो टेक्निक्स हैं वो दो हैं। पहली टेक्निक क्या है? पहली टेक्निक जो रेकमेंड करते हैं मोस्ट लोग, वो देखते हैं। फर्स्ट टेक्निक क्या है मेरे पास? फर्स्ट टेक्निक ये है मेरे पास कि मैं अपनी जो प्रोडक्ट है उसका यूआरएल लिंक, बिल्कुल यूआरएल लिंक, आपको इसको सुपर यूआरएल में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। हमारा इंशाल्लाह अब हम अमेज़न के ऊपर चले जाएंगे तो अमेज़न पे हम लोग फर्स्ट लेक्चर हमारा होगा कि हाइपर लॉन्च किस तरह की जाती है और हाइपर लॉन्च में सुपर यूआरएल बगैर कोई पैसे स्पेंड किए, बगैर किसी ऐप का यूज़ किए हुए आप लोग किस तरह क्रिएट कर सकते हैं। तो वो एक अलग चीज़ है। यहाँ पे आपने सुपर यूआरएल नहीं क्रिएट करना, ठीक है। यहाँ पे daraz, यहाँ पे daraz वाले ये नहीं देखेंगे कि आउटसाइड से अगर कोई बंदा आया है तो वो क्या कीवर्ड टाइप करके है, ये नहीं देखते। तो आप लोग क्या करेंगे, आप लोग अपनी प्रोडक्ट का यूआरएल प्रोवाइड कर देंगे अपने रिलेटिव्स को। कम से कम दस रिलेटिव्स होना ज़रूरी है, ये है रिकमेंडेड। मैं कहता हूँ कम से कम पंद्रह से बीस हो, मैं कहता हूँ कम से कम पंद्रह से बीस हो, ठीक है। तो आपने क्या करना है, कम से कम अपने पंद्रह से बीस रिलेटिव्स को अपने अपने प्रोडक्ट का यूआरएल दे देना है। और कोशिश ये करनी है कि एक आईपी के ऊपर एक ही बंदा परचेज करे। और इसका मतलब ये नहीं है कि अगर एक घर में, एक घर से सिर्फ एक ही ऑर्डर आए, आप एक घर से मल्टीपल ऑर्डर्स प्लेस करवा सकते हैं, लेकिन दो से ज़्यादा नहीं। ये लिमिट भी मेरी जहन में रखिएगा, ये ना हो के बाद में प्रोडक्ट को बंद करवा के बैठे हो, दो से ज़्यादा नहीं। आ, लेकिन जो ऑर्डर प्लेस हो वो डिफरेंट मोबाइल से हो, मतलब आपके एक घर में दो कज़न है, आप एक कज़न को कहोगे कि अपने मोबाइल से मेरी इस प्रोडक्ट का ऑर्डर प्लेस करें, और उसके दो दिन बाद या एक दिन बाद कम अज कम आप अपने दूसरे कज़न से कहोगे कि अब आप अपने मोबाइल से मेरे लिए ऑर्डर प्लेस करो, फिर move on to your next relative house, ठीक है। तो इस तरह करते करते आपने कम से कम बीस रिलेटिव से बीस अपने कजन्स का यूज करते हुए, खाला मामा चाची का यूज करते हुए आपने अपनी प्रोडक्ट के ऊपर कुछ कुछ ब्रेक के बाद ऑर्डर प्लेस करवाना है। अब ऑर्डर प्लेस किस तरह करवाना है? ऑर्डर प्लेस की वही चीज जिस तरह हम अमेज़न पे करते थे, बाय now कर लिया तो ले जी ऑर्डर प्लेस हो गया, बाद में आके इसको रिव्यू दे दिया। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। आपने क्या करना है, आपने अपने कजन को कहना है या जिसको भी आपने, जिससे भी आपने ऑर्डर प्लेस करवाना है उससे कहना है कि सबसे पहले वो आपकी लिस्टिंग के ऊपर आएगा, सबसे पहले लिस्टिंग के ऊपर आएगा और इस लिस्टिंग में, इस लिस्टिंग को विश लिस्ट में ऐड करेगा। ये जो हर्ट का साइन बना है, जब उसने बायर अकाउंट बनाया होगा या वो जिस भी बायर अकाउंट से आएगा वो इस इस हर्ट को क्लिक करेगा तो यहाँ पे उसको ना ऐड टू विश लिस्ट कर देगा। उसको यहाँ पे ईमेल वगैरह एंटर करनी पड़ेगी, पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा, लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करके वो इसको ऐड टू विश लिस्ट करेगा। जिस तरह अमेज़न के ऊपर हम ऐड टू कार्ट करते थे ना, तो वो ऑलरेडी विश लिस्ट में ऐड हो जाता था, लेकिन daraz के ऊपर ऐड टू कार्ट अलहदा है और विश लिस्ट उन्होंने अलहदा रखी हुई है। तो सबसे पहले आपका जो भी रिलेटिव है वो इसको विश लिस्ट में ऐड करेगा, ठीक है जी। मतलब इसको लाइक करेगा, इसको विश लिस्ट में ऐड करेगा कि मैं इसको परचेज करना चाहता हूँ, ठीक है जी, विश लिस्ट में ऐड कर दिया। ये चीज़ सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट डालती है हमारे ranking के ऊपर। विश लिस्ट में ऐड कर दिया आपने। सेकंड चीज उसने क्या करनी है, सेकंड चीज वो नीचे आएगा, नीचे आके ना आस्क क्वेश्चन का यहाँ पे ना होगा, ठीक है जी, वो क्वेश्चन आंसर्स का यहाँ पे एक टैब बना होता है, यहाँ पे उसने क्यों नहीं बनाया हुआ, एक सेकंड में भी नीचे हो, नहीं इसने रिमूव कर दिया। ये देखना अठारह लोगों ने इसके क्वेश्चन आंसर किए, लेकिन अब इसने रिमूव कर दिया है। चले किसी और लिस्टिंग में हम देख लेते हैं। अच्छा, इसी लिस्टिंग में
लॉगिन करेंगे तो नजर आएगा।
सर लॉगिन करने से होता है।
नीचे कर लॉगिन करना पड़ेगा ना, बिल्कुल ठीक है। तो वो लॉगिन जब उसने किया होगा ना, तो यहाँ पे आपको ना आस्क क्वेश्चंस की ऑप्शन नजर आ रही होगी। उससे कहें कोई भी क्वेश्चन पूछ ले, कोई भी क्वेश्चन उसे कहें कम से कम ये पूछ ले कि इस प्रोडक्ट का साइज क्या है, इस प्रोडक्ट का मटेरियल क्या है, इस तरह के क्वेश्चन पूछ ले और उसको आप आंसर कर दीजिएगा। तो ये सेकंड मोस्ट हमारे पास स्टेप होगा हमारी लिस्टिंग को रैंक करने के लिए। सेकंड स्टेप आपका जो रिलेटिव है वो ये करेगा। थर्ड स्टेप क्या करेगा, अब थर्ड स्टेप तो यही बनता है कि वो बाय now कर लेगा, नहीं बाय now नहीं करेगा, वो इसको ऐड टू कार्ट करेगा। ऐड टू कार्ट करेगा और कम से कम दो दिन के लिए वो छोड़ के चला जाएगा, कम से कम दो दिन के लिए। दो दिन बाद आएगा, विश लिस्ट किया होगा उसने, ऐड टू कार्ट किया होगा, वो अपने कार्ट में जाएगा और इसको जाके बाय now कर लेगा। जब बाय now कर लेगा उसके तकरीबन कम से कम चार से पांच दिन बाद वो आपको रिव्यू देगा फाइव स्टार, वो आपको फाइव स्टार रिव्यू देगा। तो ये एक लंबा प्रोसीजर है। अमेज़न में तो ये होता था ना कि मतलब आज आए, आज ऐड टू कार्ट किया, कल जाके चलो परचेज भी कर लिया, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ नहीं होती। यहाँ पे ये लोग थोड़ा जल्दी पकड़ लेते हैं। यहाँ पे क्या होगा कि अगर आज ऐड टू कार्ट किया है, विश लिस्ट भी किया है, क्वेश्चन भी पूछा है, तो daraz वालों को शक हो जाएगा कि कौन ऐसा बायर है जो इतना इंटरेस्टेड है, तो वो उसकी इंफॉर्मेशन निकालना स्टार्ट कर देते हैं फिर। तो हमने क्या किया है, हमने ये ऐड टू कार्ट करवाना, विश लिस्ट में ऐड करना और क्वेश्चन पूछना, ये एक फ्रेज में रख लिया और उसके डेढ़ या दो दिन बाद हमने रख लिया बाय now करवाना, ठीक है। तो जब वो बाय now करेगा उसके छः या सात दिन बाद वो आपको रिव्यू भी दे, दे सकता है, ठीक है। तो ये काम आपने करना है और ये कम से कम किस, कितने, कितनी दफा करना है आपने, मिनिमम आपने ट्वेंटी टाइम्स करना है। अच्छा, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन होना चाहिए कि सर बीस दफा ही क्यों या दस दफा ही क्यों? लोग कहते हैं दस दफा, मैं कहता हूँ बीस दफा। तो बीस दफा ही क्यों? हम ये क्यों नहीं कर सकते कि मतलब हम अपने कॉम्पिटिटर के नंबर ऑफ ऑर्डर्स को हम लोग टारगेट करें? अब ये चीज अमेज़न पे थी, मैं बताया ना कि आपको, आप हर चीज देखेंगे तो हर चीज का आपको लॉगरिथम डिफरेंट नजर आएगा, कुछ ना कुछ ऐसी मेन चीजें होंगी जो आपको डिफरेंट नजर आएंगी। अब अमेज़न पे ये था कि मतलब वो अमेज़न की ranking डिपेंड करती है सेल्स और रिव्यूज के ऊपर, अमेज़न की ranking डिपेंड करती है सेल्स और रिव्यूज के ऊपर। Daraz पे थोड़ा बहुत डिफरेंस है, Daraz पे डिफरेंस क्या है कि वो पहले देखते हैं कि अगर दस ही बायर आ रहे हैं, अगर आपकी लिस्टिंग पे दस बायर आ रहे हैं तो दस के दस में से कितने परसेंट बायर आपको विश लिस्ट में भी ऐड कर रहे हैं, आपसे क्वेश्चन भी पूछ रहे हैं, आपको रिव्यू भी दे रहे हैं, आपसे प्रोडक्ट भी परचेज कर रहे हैं। अब टॉप के ऊपर जो ऑर्गेनिकली लोग हैं, अब आप खुद देखें, मैं एक ऑर्गेनिक बायर हूँ, क्या मैं किसी की अगर बहुत ही ज़्यादा करूंगा तो मैं उसकी लिस्टिंग को विश लिस्ट कर दूंगा, और बहुत कम होगा, बहुत रेयर होगा कि मैं उसके लिस्टिंग पे रिव्यू भी दूं या उससे क्वेश्चन भी पूछूं। मतलब अगर सौ लोग आते हैं तो उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा दस पंद्रह लोग ही ये काम करते हैं। लेकिन अब आपकी लिस्टिंग है, आपकी लिस्टिंग में अगर हंड्रेड परसेंट लोग आए हैं, जिन्होंने हंड्रेड में से तकरीबन सेवेंटी एटी परसेंट लोगों ने ये काम किया है, तो ऑब्वियसली आपने रैंक हो जाना फिर तो, क्योंकि daraz तो ज़्यादा देख ही इन चीज़ों का है। Daraz तो आप आजकल तो daraz दे ही वेटेज बायर्स की लाइक एंड डिसलाइक रेशियो को दे रहा है, ठीक है जी। तो बायर जितने भी आ रहे हैं आपके पेड बायर या आपके रिलेटिव, वो सारे आपको विश लिस्ट में ऐड कर रहे हैं, रिव्यू दे रहे हैं, ये सारा काम कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली आपने टॉप में आ जाना है। चाहे फर्स्ट पोजीशन पे ना आए, चाहे फर्स्ट पोजीशन पे ना आए, आप कम अज़ कम फर्स्ट पेज पे आ जाएंगे। जितनी भी नीशीज हैं daraz के ऊपर, हैवी से हैवी नीश भी है ना daraz के ऊपर, तो दस से पंद्रह दफ़ा आप ये काम करके ना, आप बाय गिव अवे करके दस से पंद्रह, आप उसमें फर्स्ट फर्स्ट पेज पे तो बहुत इजीली आ जाते हैं। तो जब फर्स्ट पेज पे आ जाते हैं तो होता ही है फिर बाकी सारे आपको आ रहे होते हैं ऑर्गेनिक ऑर्डर्स, ठीक है। फिर आपने फिर आपने क्या करना होता है, फिर आपने वेटेज देनी होती है अपने ऑर्गेनिक ऑर्डर्स को, कि कितनी जल्दी आप उनको इन्वेंट्री पहुंचा रहे हैं, आप इन स्टॉक हैं। अच्छा, अब ये कहानी थी, ये जो अभी मैंने आपको कहानी बताई है कि आप अपने रिलेटिव्स के थ्रू ऐड टू कार्ट करवाएंगे, विश लिस्ट करवाएंगे, ब्ला ब्ला, ये सारी चीज़ें करवाएंगे, लेकिन फर्स्ट पेज पे आके अब इसकी मैं आपको रिजल्ट भी बता देता हूँ होता क्या है। फर्स्ट पेज पे आगे, फर्स्ट पेज पे आने के बाद अब आपको ऑर्गेनिक ऑर्डर्स आ रहे हैं, लेकिन वो आप, वो ऑर्गेनिक ऑर्डर्स आपको फर्स्ट पेज की डाउन साइड पे रखेंगे। लाइक तो पहले पेज पे आपको थर्टी सेलर्स नजर आते हैं तो वो आप ट्वेंटी फाइव में रहेंगे या ट्वेंटी में रहेंगे। अब कहानी स्टार्ट होती है कि टॉप में कैसे आना है। एक तो सबसे पहले हमने कहानी देखी कि कंपेन कैसे चलानी है, रैंक कैसे करना है, वो कहानी ही थी। एक सेकंड अभी हमने सच्चाई सच्चाई देखी है कि रैंक करवाना है अगर फर्स्ट पेज पे तो किस तरह करवाना है। अब हम थोड़ा सा अपग्रेड करते हैं, अब हम देखते हैं कि फर्स्ट पेज पे तो आ गए, लेकिन अब हमें चीज बताई जाए कि फर्स्ट पेज से टॉप पोजीशन पे किस तरह लेके जाना है, जहां सबसे ज्यादा ऑर्डर्स हैं, जहां सबसे ज्यादा ऑर्डर्स हैं। तो उसके लिए अब हमें यूज करना पड़ेगी सेकंड टेक्निक। उसके लिए अब हमें यूज करनी पड़ेगी सेकंड टेक्निक हमारी। अब सेकंड टेक्निक थोड़ी बहुत हार्श लगेगी आपको, थोड़ी बहुत हार्श लगेगी आपको, लेकिन बिलीव मी ये आपकी इन्वेस्टमेंट है, ये आपकी इन्वेस्टमेंट है। अब सेकंड टेक्निक आपकी क्या होगी, let's suppose ये आपकी लिस्टिंग है सेवेंटी रुपीज, फिफ्टी फाइव रुपीज वाली आपकी लिस्टिंग है, आपने फिफ्टी फाइव में लॉन्च की हुई है, ठीक है जी।
अब आपने टॉप पोजीशन पे लेके आना। सिंपल सिर्फ एक चीज़ है, सिंपल सिर्फ एक चीज़ है, क्योंकि तब तक आपको ऑर्गेनिक ऑर्डर्स भी आ रहे होंगे और आपने गिव अवे भी किए होंगे, तो आपकी फ्लैश सेल भी चल जाएगी उस टाइम। आपने फ्लैश सेल रन करनी है, ठीक है, फ्लैश कैंपेन रन करनी है। और सेकंड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, आपने अपनी प्राइस को मिनिमम कर देना है। अब मुझे पता है कि आप लोग इस चीज़ को समझ रहे हैं कि जब हम प्राइस को मिनिमम लेके जाएंगे तो हम लोग नेगेटिव में चला जाएंगे, ठीक है। Let's suppose यहाँ पे जिस तरह मिनिमम प्राइस है थर्टी टू और आपकी प्राइस है फिफ्टी फाइव, आपको थर्टी या थर्टी वन करनी पड़ेगी अगर आपने टॉप में रैंक होना है। और ये आप किस तरह करेंगे, आपके पास सौ यूनिट आपने फर्स्ट इन्वेंट्री में मंगवाए थे, सौ में से let's suppose thirty आपको ऑर्डर्स आ गए, पीछे रह गए सत्तर। अब नई इन्वेंट्री का आपने ऑर्डर दे दिया हुआ है क्योंकि आपको पता है कि मुझे ऑर्गेनिक ऑर्डर आगे में है, मतलब ये नहीं चलने वाली है। आपकी इन्वेंट्री जो चाइना से आ रही है, अली एक्सप्रेस अलीबाबा से आ रही है, वो अगले हफ्ते में आपके पास पहुंच जाएगी। वो एक हफ्ता है आपके पास आपकी प्रोडक्ट को टॉप में लाने के लिए, ताकि जब आप टॉप में रैंक हो जाए तो टोटली जो इन्वेंट्री नहीं आए वो आपकी प्रॉफिट वाली इन्वेंट्री हो, जो आपकी प्रॉफिट वाली इन्वेंट्री हो। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, उसके लिए आप अपनी प्राइस के ऊपर परसेंटेज ऑफ कर देंगे। ये नहीं करेंगे कि आप अपनी प्राइस को खत्म करके ही थर्टी टू या थर्टी वन पे ले जाएंगे, नहीं। आप क्या करेंगे, आप अपनी प्राइस पे जिस तरह इन लोगों ने किया हुआ है, टू फोर्टी नाइन प्राइस है, एक्चुअल प्राइस टू फोर्टी नाइन है, की कितनी हुई है सेवेंटी, टॉप में रैंक होने के लिए की हुई है, ठीक है। तो आप भी अपनी प्राइस पे इसी तरह के परसेंटेज ऑफ लगा देंगे, देखेंगे कि कितनी परसेंट ऑफ करेंगे आप तो आपकी प्राइस टॉप में रैंक हुए एक ऐसे सेलर से जिसने मिनिमम प्राइस टारगेट की हुई है उससे कम हो जाए। अब let's suppose ये बंदा है थर्टी टू टारगेट की हुई है, आपकी प्राइस है फिफ्टी टू, तो मतलब आपको कम से कम ट्वेंटी थर्टी परसेंट कम करना पड़ेगा ताकि आपकी प्राइस लेस देन थर्टी टू हो जाए। आपने ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट कम किया, आपकी प्राइस आ गई थर्टी वन। अब आपको टॉप में रैंक होने से कोई भी नहीं रोक सकता अगर आपकी प्रोडक्ट अच्छी है, ठीक है जी, क्योंकि आपने फ्लैश सेल भी चलाई हुई है, लोग धड़ाधड़ आएंगे आपके पास। और अगर मैं आपको अ, अंदर की बात बताऊं तो daraz के ऊपर जिन लोगों को थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है वो सिंपल सिर्फ यही वाला मेथड यूज करते हैं। वो ये नहीं करते कि वो स्टार्टिंग में पहले वेट करते हैं अपने रिलेटिव से ऑर्डर प्लेस करने का एंड ये वो नहीं, वो स्टार्टिंग में ही ये काम कर लेते हैं कि वो मिनिमम से भी मिनिमम प्राइस टारगेट करते हैं। मतलब एक ऐसा कॉम्पिटिटर जिसने मिनिमम प्राइस टारगेट की है उससे भी कम प्राइस टारगेट करते हैं, चाहे वो नेगेटिव में जा रहे हो, चाहे उनका अकाउंट लॉस में हो, लेकिन उनको पता है कि अगर हमारी फर्स्ट इन्वेंट्री लॉस में जाएगी तो सेकंड इन्वेंट्री जो हमारी प्रॉफिट में जाएगी वो हमारी इस इन्वेंट्री से भी ज्यादा प्रॉफिट अर्न करेगी, वो इस इन्वेंट्री भी कसर निकाल देगी हमारी। देखिए ना इन लोगों ने क्या किया हुआ है, टू फोर्टी नाइन प्राइस थी, सेवेंटी की हुई है। अब जब ये वापस टू फोर्टी नाइन पे आएंगे तो टॉप में रैंक होंगे, तब इनको जो सेल आएगी वो तो इनकी ये वाली कसर भी अगली वाली कसर भी निकाल देगी। मतलब कि कम से कम एट्टी परसेंट के करीब तो प्रॉफिट जा रहा होगा इस बंदे का, इतना ज़्यादा प्रॉफिट तो अर्न कर रहा है जब ये अपनी ओरिजिनल प्राइस पे आएगा, ठीक है जी। तो आपकी कसर निकल जाती होती है। लोगों को इन चीज़ों का पता होता है, लोग करते ही स्टार्ट ही इस चीज़ से लेते हैं। जैसे ही अकाउंट खुलवाया, सिंपल कंपेन रन की और मिनिमम प्राइस टारगेट कर दी, सिंपल कंपेन रन की और मिनिमम प्राइस टारगेट कर दी। जब मिनिमम प्राइस टारगेट करते हैं तो सेल आती है, सेल आती है तो फ्लैश सेल में कंपेन चला देते हैं। उससे क्या होता है कि प्रोडक्ट ला के टॉप पेज पे आपकी टॉप रैंक के ऊपर आ जाती है बाआसानी, बगैर कोई गिव अवे किए, ठीक है जी। तो daraz एक ऐसी मार्केट है, पाकिस्तान की daraz एक ऐसी मार्केट है जहां आप गिव अवेज का भी सहारा ले सकते हैं और सिंपल कंपेन्स का भी सहारा ले सकते हैं। लिमिट क्या है? Minimum price for that specific inventory, ठीक है जी। उसमें आपको लगेगा कि बहुत फजूल बिजनेस है daraz, ये है वो है, लेकिन जिनको हकीकत का पता होता है वो वेट करते हैं आ, उनकी सेकंड इन्वेंट्री आने का और उनकी प्रोडक्ट को लिस्टिंग को टॉप में आने का। वंस उनकी लिस्टिंग टॉप में आई, उन्होंने ये परसेंटेज ऑफ वाली जो कंपेन है उसको बंद कर देना है। उन्होंने बेसिकली होता ही है कि daraz के ऊपर अगर आप कोई कंपेन चलाते हैं ना तो आपको परसेंटेज ऑफ देना पड़ता है। daraz की कंपेन क्या है? अमेज़न की तो कंपेन ये थी ना कि आपको स्पॉन्सर टैग के साथ आप नजर आ जाते हैं कहीं पे। नहीं, daraz की कंपेन ये नहीं होती। daraz की कंपेन होती है कि आप जब परसेंटेज ऑफ देते हैं ना किसी, daraz कहता है कि परसेंटेज ऑफ दो, मैं आपकी कंपेन चला दूंगा। आप अपनी प्रोडक्ट की, और मिनिमम लिमिट होती है उनकी फाइव परसेंट, आप अपनी प्रोडक्ट की लिस्टिंग का फाइव परसेंट ऑफ करते हो, ठीक है जी। अब आपने अपनी आपकी फिफ्टी फाइव लिस्टिंग की प्राइस है, आपने कितना ऑफ किया हुआ है, आपने कम, कम से कम कर दिया थर्टी परसेंट ऑफ, थर्टी वन आपकी लिस्टिंग की प्राइस होगी। उससे क्या होगा, daraz आपकी आपकी अपनी नीश में जिसके कीवर्ड्स आपने ऐड किए हुए हैं, daraz को पता है कि आपने कौन कौन से कीवर्ड्स ऐड किए हुए हैं लिस्टिंग में, तो वो कीवर्ड जिन जो आपने ऐड किए हुए हैं उनके ऊपर और उनसे रिलेटिव निशेज के ऊपर daraz आपकी कंपेन चला देता है फॉर that percentage of, ठीक है जी। लोग परचेज करते हैं और आपके ऑर्गेनिकली रैंक हो जाना स्टार्ट हो जाते हैं उन कीवर्ड्स के ऊपर, ठीक है। तो ये प्रोसीजर होता है हमारे पास daraz को, daraz को हैंडल करने का, daraz के ऊपर प्रोडक्ट को रैंक करने का। और लोग इसी को यूज़ करते हैं ज़्यादातर लोग। अगर आ, मैं बात करूं आ, उन लोगों की जिनको एक्सपीरियंस है इस चीज़ का, वो ये काम नहीं करते कि मतलब वो पहले दो तीन कंपेन चलाएं फिर बाद में नई इन्वेंट्री आने का वेट करें, नहीं, वो कहते हैं कि पहले प्रोडक्ट रैंक करें, बाद की जो इन्वेंट्री है वो हमारा टोटल प्रॉफिट है, उसके ऊपर हम बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये टेक्निक होती है हमारी। अच्छा जी, तो होपफुली टेक्निक का आप लोगों को अंडरस्टैंड हो गया होगा कि daraz के ऊपर product ranking की क्या टेक्निक्स जा रही हैं। अच्छा, अब एक और चीज़ है हमारे पास daraz के ऊपर, वो है रिटर्न्स। अब जितने ज़्यादा रिटर्न्स आते हैं उतना ही रैंक गिरता है, जितने ज़्यादा रिटर्न्स आते हैं उतना ही रैंक गिरता है हमारा।
अच्छा, ये चीज़ तो आपको समझ लग गई है ना कि प्राइस हम लोग कम नहीं करते, सिर्फ कंपेन का यूज करते हुए प्राइस के ऊपर परसेंटेज ऑफ देते हैं। आप लोग daraz की कंपेन को विजिट करेंगे ना, आप सबने सेलर सेंट्रल के लिए रिक्वेस्ट कर दी हुई है, daraz के ऊपर जाएंगे ना तो एडवर्टाइजमेंट में जाएंगे आप, तो उधर आपको जो कंपेन नजर आ रही होंगी ना, तो कंपेन्स के ऊपर उन्होंने आपको क्राइटेरिया भी दिया होता है कि इतने परसेंट आपने ऑफ करना है, इतने यूनिट आपके पास अवेलेबल होने चाहिए, दस यूनिट से ज़्यादा आप, आप, आपके पास अवेलेबल होने चाहिए, इस तरह की चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो आप उन क्राइटेरिया को मैच करके अपनी कंपेन रन करते हैं, तो वो परसेंटेज होता है कंपेन के थ्रू, ना कि आप अपनी लिस्टिंग की प्राइस में कम करते हैं। लिस्टिंग की प्राइस आपकी 55 ही रहती है, लेकिन सिर्फ इस तरह उसके ऊपर कट बच के नई प्राइस लिखी हुई आती है आपको। एक्चुअल प्राइस आपकी 249 है या जो भी आपने रखी है वही है। अब यहाँ पे आप ये भी काम कर सकते हैं कि एक्चुअल प्राइस आप इन्हीं की तरह मैक्सिमम रखें। लेट सपोज आपको 80% के करीब प्रॉफिट चाहिए या 50% के करीब प्रॉफिट चाहिए, तो उसकी प्राइस आपकी 200 रुपीज़ है, आपने एक्चुअल प्राइस अपनी लिस्टिंग की 200 ही रखी है, लेकिन फिर उसके लिहाज से 100% 90% आपने परसेंटेज ऑफ दिया और आपकी प्राइस आ गई मिनिमम प्राइस से कम, ठीक है। तो फिर वो आपको काम करना पड़ेगा, ठीक हो गया जी। और वो अच्छी चीज़ भी है, बहुत अच्छी चीज़ है, daraz तो खुश होगा कि भाई इतना इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा परसेंटेज ऑफ दे रहा है, लेकिन कभी भी हंड्रेड परसेंट ऑफ आप कर ही नहीं सकते, ठीक है जी। आपको अगर आपकी प्राइस ही 200 है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा सिक्सटी परसेंट ऑफ करने के आ, मिल जाएगी, सेवेंटी परसेंट ऑफ करने की ऑप्शन मिल जाएगी, लेकिन हंड्रेड परसेंट आप ऑफ नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये एक ख्वाब भी होते हैं कि हम हंड्रेड परसेंट ऑफ करें, तो product की प्राइस वही है। लेकिन तो यही वजह तक मैंने आपको स्टार्ट में बताया था कि हम लोग स्टार्टिंग में product की प्राइस हम लोग कम रखते हैं, तो जब हमारी product रैंक हो जाती है तो सबसे पहले कंपेन को ऑफ करने से पहले हम अपनी लिस्टिंग की प्राइस इंक्रीज करते हैं। जब हमारी product रैंक हो जाती है ना daraz के ऊपर, तो कंपेन को ऑफ करने से पहले हम क्या करते हैं, हम अपनी लिस्टिंग की जो प्राइस है उसको वापस 200 पे लेके जाते हैं, जिसके ऊपर हमें।